चैकिंग के दौरान पुलिस वाले ने तोड़ी बाइक, मास्क बना उगाही का जरिया। जब से देश की बागडोर तिगड़ी के हाथों में गई है, तब से गुलाम जनता के हाथ में कटोरा थमाने की कोशिशें तूफानी रफ्तार से चल रही हैं। सबसे पहले अचानक नोटबंदी लागू करके गुलाम जनता को उसके गुलाम होने का एहसास कराया गया। जीएसटी, हर तीसरे दिन डीजल, पेट्रोल, रसोई गैस के दाम बढ़ाकर गुलामों को भिखारी बनाने की जी तोड़ कोशिशें की गईं। इनसे भी कामयाबी नहीं मिली तो कोरोना के बहाने अचानक लॉकडाउन थोप कर करोड़ों गुलामों को न सिर्फ बेरोजगार बनाया गया बल्कि देश की साठ फीसद आबादी को भी भूखमरी की दलदल में झोंका गया। इतने से भी मन नहीं भरा तब सीधे गुलामी टैक्स वसूली का रास्ता अपनाया गया। मास्क के नाम पर कदम कदम पर गुलामी टैक्स वसूली शुरू करा दी गई। दूसरी तरफ जो पुलिस अदालतों के आर्डरों, कानून के प्रावधानों के पालन के लिए महीनों तक हरकत में नहीं आती, वो पुलिस उगाही के नाम पर दिलो जान से लगी दिख रही है। हाईवे या मुख्य चौराहों के साथ साथ गली मोहल्ले में भी मास्क के नाम पर उगाही की जा रही है। मास्क के बहाने उगाही करने वाले खुद मास्क नहीं लगाते। ये तस्वीर है बरेली के थाना सीबीगंज के महेशपुर की, जहां मास्क ना लगाए दोपहिया वाहनों को घेरने में लगा होमगार्ड जो खुद मास्क नहीं पहनता। इसी जगह बिना मास्क बिना हेलमेट पहुंचा बाइक सवार सिपाही। गुजरी रात से सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। ये बरेली के थाना कोतवाली की बिहारीपुर चौकी के सामने का है, जिसमें चौकी इंचार्ज की मौजूदगी में एक सिपाही गुलाम युवक की बाइक को तोड़ रहा है। चौकी इंचार्ज ने सिपाही को बाइक तोड़ने से नहीं रोका। बताते चले कि सुप्रीम कोर्ट ने दिन ढलने के बाद रास्तों पर वाहन चेकिंग करने से मना किया है, लेकिन पुलिस मोदी योगी सरकार को खुश करने के लिए सुप्रीम कोर्ट तक को ठेंगा दिखाने पर मजबूर है, क्योंकि पुलिस अच्छे से जानती है कि मोदी योगी सरकार की नाराजगी का सीधा मतलब है खुद को मौत या जेल के मुंह में ढकेलना।